राशियों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व होता है। राशि के अनुसार व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी हुई कई सारी जानकारियों को प्राप्त की जा सकती है। ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल का असर राशियों पर कुछ न कुछ जरूर पड़ता है। ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है, इसलिए हमारे दैनिक जीवन में घट रही घटनाएं भी हमेशा एक समान नहीं होती हैं। अगर आप पता लगाना चाहें कि आपकी राशि क्या है और आपकी संगत राशियां कौन-कौन सी हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। यहाँ आप राशि ज्योतिष, राशि संगतता और राशि की तिथियों के बारे में सभी जानकारी को प्राप्त कर पाएंगे। हम आपको बता दें कि कुल 12 ज्योतिष राशियां होती हैं और प्रत्येक राशि की अपनी ताकत और कमजोरियां, अपने खुद के विशिष्ट गुण, इच्छा, जीवन तथा लोगों के प्रति रवैया होता है। आकाश की छवियों या जन्म के समय ग्रहों की स्थिति के विश्लेषण के आधार पर ज्योतिष हमें एक व्यक्ति की बुनियादी विशेषताओं, प्राथमिकताओं, कमियों और भय की एक झलक को दे सकता है। अगर हम राशियों की बुनियादी विशेषताओं को जान लें तो हम वास्तव में लोगों के जीवन को बहुत ही बेहतर तरीके से जान सकते हैं। व्यक्ति की 12 राशियों में से हर एक विशिष्ट राशि तत्व के अंतर्गत आती है। 4 राशि चक्र तत्व हैं: वायु, अग्नि, पृथ्वी और जल, और उनमें से हर एक हमारे भीतर कार्यरत एक अनिवार्य प्रकार की ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करते हैं। ज्योतिष का लक्ष्य हमें सकारात्मक पहलुओं पर इन ऊर्जा का ध्यान केंद्रित करना और हमारे सकारात्मक गुणों की एक बेहतर समझ पाने और नकारात्मकता से निपटने में मदद करना है। हम सभी में ये 4 तत्व मौजूद हैं और वो ज्योतिष राशियों से जुड़े 4 विलक्षण व्यक्तित्व प्रकारों का वर्णन भी करते हैं। 4 राशि चक्र तत्व बुनियादी चरित्र गुणों, भावनाओं, व्यवहार और सोच पर गहरा प्रभाव दर्शाते हैं। व्यक्ति के जीवन में राशियों का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुल 12 राशियां बताई गई हैं और इन सभी राशियों का अपने आप में एक अलग ही महत्व होता है। अगर ग्रह नक्षत्रों में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन होता है तो इन सभी राशियों पर इसका प्रभाव जरूर पड़ता है। किसी राशि पर इसका प्रभाव अच्छा पड़ता है तो किसी राशि पर इसका प्रभाव बुरा भी पड़ता है।
व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव का बना ही रहता है। समय में साथ साथ व्यक्तियों की राशियों में भी परिवर्तन होते रहते हैं। हम आपको बता दें कि इस दुनिया में हर कोई यही चाहता है कि वो और उसका परिवार हमेशा खुश रहे, साथ ही वो अपने परिवार को हर तरह की सुख सुविधा भी प्रदान कर सके। आजकल के ज़िंदगी में हर कोई तो यही चाहता है कि उसका परिवार खुश रहे और उसे कोई भी चीज़ की समस्या न हो, जिसके लिए वो पैसे कमाने में लगा रहता है। इतना ही नहीं, हर कोई अपने परिवार की खुशी के लिए बहुत कुछ करता है, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि लोग काफ़ी मेहनत करते भी हैं, लेकिन उन्हें उनका फल नहीं मिल पाता है। फिर व्यक्ति इस बात से हैरान परेशान रहता है कि आखिर उससे क्या गलती हो गई जो उसके साथ ऐसा हो रहा है। इतना ही नहीं, कई बार ये भी देखा गया है कि लोग इस बात से इतना हैरान परेशान और हताश हो जाते हैं। लेकिन ज्योतिष शास्त्र की अगर हम बात करें तो उसमें बताया गया है कि लोगों के जीवन में जो भी परेशानी आती हैं वो सब उसके ग्रहों की भी चाल हो सकती है और इसका सीधा असर आपके परिवार पर भी पड़ता है। हम आपको बता दें कि इस दुनिया में हर कोई व्यक्ति अपने आने वाले समय के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता है और वो जानना चाहता है कि उसके लिए आने वाला समय कैसा रहेगा, उसको आने वाले समय में सफलता प्राप्त होगी या फिर नहीं। इसी प्रकार से बहुत से सवाल उसके मन में उठते रहते हैं। आमतौर पर हर व्यक्ति नए साल और नए महीने को लेकर काफ़ी उत्सुक होता है कि उनका आने वाला नया साल या आने वाला नया महीना कैसा गुजरेगा। हम आपको बता दें कि व्यक्ति के जीवन में राशियों का बहुत ही महत्व है। इनमें समय के अनुसार परिवर्तन भी आता रहता है और ग्रह नक्षत्रों के चाल के अनुसार इसका राशियों पर भी प्रभाव पड़ता है। किसी राशि को खुशियां मिलती हैं तो किसी राशि के व्यक्तियों को दुखों का भी सामना करना पड़ता है। व्यक्ति के जीवन में ग्रह नक्षत्रों की चाल के अनुसार उतार चढ़ाव भी आते रहते हैं। आपको बता दें कि शुक्रवार से शुक्र की चाल में बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जिसकी वजह से ऐसी चार राशियां हैं जिनको बड़ी सफलता प्राप्त होगी और इनके जीवन में खुशियों का आगमन होगा। आज हम आपको उन्हीं चार राशियों में के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए आपको बताते हैं उन चार राशियों के बारे में।
पहला, मेष राशि। मेष राशि वाले व्यक्तियों को शुक्रवार से शुक्र की चाल में हो रहे परिवर्तन की वजह से ये अपने दैनिक जीवन में नए परिवर्तन को देखेंगे। इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर धन की माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिसकी वजह से इनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। धन दौलत, रुपया पैसा, सुख समृद्धि सभी में वृद्धि होगी। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर आप लगातार बार बार कोशिश करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुभ होने वाला है। आप अपने जीवन में सफलता की नई ऊंचाइयों को छुएंगे। दूसरा, सिंह राशि। सिंह राशि वाले व्यक्तियों को इस शुक्रवार से शुक्र की चाल में हो रहे परिवर्तन की वजह से इनके जीवन में बहुत से बदलाव आएंगे, लेकिन आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की भी जरूरत है। शांतिपूर्वक अपने कार्य को करें। जीवन साथी का आपका पूरा सहयोग मिलेगा। जो व्यक्ति व्यापारी हैं उनको व्यापार के क्षेत्र में धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है, इसलिए आपके जीवन में भी बहुत से बदलाव आएंगे जो कि आपके लिए लाभदायक साबित होंगे। तीसरा, कन्या राशि। कन्या राशि वाले व्यक्तियों को इस शुक्रवार से शुक्र की चाल में हो रहे परिवर्तन की वजह से ये अपने जीवन में तेजी से सफलता की ओर बढ़ेंगे। आप जो भी कार्य मन लगाकर करेंगे उसमें आपको सफलता जरूर प्राप्त होगी। आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे। आपके परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। समय के साथ साथ आप अपने जीवन में सफलता के क्षेत्र में अपनी अलग पहचान बनाएंगे। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। वाहन चलाते समय सावधान रहने की जरूरत है। चौथा, वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले व्यक्तियों को शुक्रवार से शुक्र की चाल में हो रहे परिवर्तन की वजह से इनका आने वाला समय बहुत ही उत्तम रहने वाला है। माता लक्ष्मी जी की दया दृष्टि से इस राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर लगातार बनी रहेगी, जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। जो व्यक्ति विद्यार्थी हैं उनको शिक्षा के क्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त होगी। नौकरी के क्षेत्र में किए गए प्रयास सफल होंगे। माता पिता का भी पूरा सहयोग मिलेगा। अगर आप कहीं निवेश करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। आपकी सेहत बिगड़ने की संभावना बन रही है, इसलिए आप अपनी सेहत के प्रति सचेत रहें। सफलता के नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए आप आगे बढ़ेंगे।